अध्याइच है ध्यान योग श्री भगवान ने कहा जो पुरुष अपने कर्म फल के प्रतिया ना सकता है और जो अपने कर्तब्य का पालन करता है वही सन्यासी और अस्ति योगी है वह नहीं जो न तो अगनी जराता है और ना कर्म करता है फे पान्डु पुत्र जिसे सन्यास कहते हैं उसे ही तुम योग अर्थात परब्रम से युक्त होना जानो क्योंकि इंदे तप्ति के लिए इच्छा को त्यागे बिना कोई कभी योगी नहीं हो सकता अश्टांग योग के नवसाधक के लिए कर्म साधन कहलाता है और योग सिद्ध पुरुष के लिए समस्त भौतिक कारे कलापों का परित्याग ही साधन कहा जाता है जब कोई पुरुष समस्त भौतिक इच्छाओं का त्याग करके न तो इंदे तप्ति के लिए कारे करता है और न सकाम कर्मों में प्रवत्त होता है तो वह योगा रूड कहराता है मनुष्य को चाहिए कि अपने मन की सहायता से अपना उधार करे और अपने को नीचे ना गिरने दे यह मन बद्ध जीव का मित्र भी है और शत्रू भी जिसने मन को जीत लिया है उसके लिए मन सरुष्रेष्ट मित्र है फिन्तु जो ऐसा नहीं कर पाया उसके लिए मन सबसे बड़ा शत्रू बना रहेगा जिसने मन को जीत लिया है उसने पहले ही परमात्मा को प्राप्त कर लिया है क्योंकि उसने शांती प्राप्त कर ली है। ऐसे पुरुष के लिए सुख दुख, सर्दी गर्मी पेवं मान अत्मान एक से हैं। वह व्यक्ति आत्म साक्षाकार को प्राप्त तथा योगी कहलाता है, जो अपने अर्जित ग्यान तथा अनुभूती से पूनत्य संतुष्ट रहता है। ऐसा व्यक्ति अध्यात्म को प्राप्त तथा जितेंद्रिय कहलाता है। वह सरी वस्तूओं को चाहे वे कंकड़ों, प अध्यस्तों, ईश्वालिओं, शत्रों तथा मित्रों, उन्यात्माओं एवं पापियों को समान भाव से देखता है, तो वह और भी उन्नत माना जाता है। योगी को चाहिए कि वे सदैव अपने शरीर, मन तथा आत्मा को परमेश्वर में लगाए, एक आंतिस्थान में र चाहिए। योगा भ्यास के लिए योगी एक आंतिस्थान में जाकर भूमी पर पुशा बिछा दे, और फेव से मिर्ट छाला से ढखे, तथा उपर से मुलायम वस्तर बिछा दे, आसन न तो बहुत उंचा हो, न बहुत नीचा, यह पवित्रिस्थान में तित हो। योगी क चाहिए कि इस पर धरता पूर्वत बैठ चाए और मन, इंद्रियों तथा कर्मों को वश्मे करते हुए, तथा मन को एक बिंदू पर इत्रित करके विदय को शुद्ध करने के लिए योगा भ्यास करें। योगा भ्यास करने वाले को चाहिए कि वे अपने शरीर, गर्दन तता सिर्व को सीधा रखे और नाक के अगले सिरे पर दृष्टी लगाए। इस प्रकार वे अविचलित तता दमित मन से भैरहित विशई जीवन से पूर्टया मुक्त होकर अपने हिदय में मेरा चिंतन करें और मुझे ही अपना चरम रक्षे बनाए। इस प्रकार शरीर, मन तथा कर्म में निरंतर सैयम का भ्यास करते हुए सैयमित मन वाले योगी को इस भोतिक अस्तित्व कि समाप्ति पर धगवध्धान की प्राप्ति होती है। हे अरजुन जो अधिक खाता है या बहुत कम खाता है, जो अधिक सोता है अत्वा जो पर्याक्त नहीं सोता, उसक योगी बनने की कोई संभावना नहीं है। जो खाने, सोने, आमोद प्रमोद तथा काम करने की आदतों में नियमित रहता है, वह योगा भ्यास द्वारा समस्त भोतिक लेशों को नश्ट कर सकता है। जब योगी योगा भ्यास द्वारा अपने मानसिक कारे कलापों को वश में तर लेता है और अध्यात्म में इस्थित हो जाता है, पर थात समस्त भोतिकी चाओं सरहित हो जाता है, तब वह योग में सुष्थिर कहा जाता है। जिस प्रकार वायू रहित इस्थान में दीप खिलता डुलता नहीं, उसी तरह जिस योगी का मन वश्ट में होता है, वह आत्म तक्तुत के ध्यान में सदैव इस्थिर रहता है। सिद्धी की अवस्था में जिसे समाधी कहते हैं, मनुष्य का मन योगा भ्यास के द्वारा भवतिक मान सी क्रियाओं से पूर्ट अस्थियमित हो जाता है। इस सिद्धी की विशेष्था यह है, कि मनुष्य श सुप में स्थित रहता है। इस प्रकार इस्थात्त मनुष्य कभी सत्य से विपत नहीं होता और इस सुप की प्राप्ती हो जाने पर प्रैस से बड़ा कोई दूसर लाब नहीं मानता। ऐसी सिद्धी को पाकर मनुष्य बड़ी से बड़ी कठिनाई में भी विचलिक नहीं होता। यह निसंदे भौतिक संसर्क से उत्पन होने वाले समस्त दुखों से वास्तविक मुक्ती है। मनुष्य को चाहिए कि संकल्टता शद्धा के साथ योगा भ्यास में लगे और तक से विचलिक नहीं। उसे चाहिए कि मनोधर्म से उत्पन समस्ते च्छाओं को निरक प्रकार मन के द्वारा सभी और से इंद्रियों को वश में करे। धीरे धीरे क्रमशह, पूर्विश्वास, पूर्वक बुद्धी के द्वारा समाधी में स्थित होना चाहिए। और इस प्रकार मन को आत्म में ही स्थित करना चाहिए। और अन्य कुछ भी नहीं सोचना चा मन मुझमें इसति रहता है वेह निष्ट हिदिव्य सुप की सरवोच सिद्धी वाप्त करता है वहरजगुन से परे हो जाता है वेह परमात्म के साथ अपनी गुणात्मत एक्ता को समस्ता है और इस प्रकार अपने समस्त विगत कर्मों के फल से निव्रित हो जाता है इस प्रकार योगा भ्यास में निरंतर लगा रहकर आत्म सैयमी योगी समस्त भोतिक कलमस से मुक्त हो जाता है और भगवान की दिज्वे प्रेम भक्ती में परम सुख प्राप्त करता है वास्तविक योगी समस्त जीवों में मुझको और मुझमें समस्त जीवों को देखता है निसंदे सरूप सिद्ध व्यक्ती मुझ परमेश्वर को सरवत्र देखता है जो मुझे सरवत्र देखता है और सब कुछ मुझमें देखता है उसके लिए ना तो मैं कभी अद्रश्य होता हूँ और ना वे मेरे लिए द्रश्य होता है जो योगी मुझे तथा परमात्मा को अभिन जानते हुए परमात्मा की भक्ति पूर्वक सिवा करता है वे हर प्रकार से मुझ में सदैय विस्तित रहता है ये अर्जुन वे पूर्ण योगी है जो अपने तुलना से समस्त प्राणियों की उनके सुखों तता दुखों में वास्तविक समानता का दर्शन करता है अर्जुन ने कहा ये मधसुदन आपने जिस योग पद्यति का संग्शेप में वर्णन किया है वह मेरे लिए अविभारिक तता असानिय है क्योंकि मन चंचल तता आइस्थिर है ये क्रश्न चूंकि मन चंचल को शंखल अठीला तता अत्यंत बलवान है अतै मुझे इसे वश्मे करना वायू को वश्मे करने से भी अधिक कठिन लगता है भगवान शी क्रश्न ने कहा ये महाबाहू कूंति पूत्र निसंदे चंचल मन को वश्मे करना अत्यंत कठिन है किन्तु उप्युक्त अभ्यास द्वारा तथा विरक्ति द्वारा ऐसा संभव है जिसका मन श्रंकल है उसके लिए आत्म साक्षातकार कठिन कार्य होता है किन्तु जिसका मन संयमित है और जो समचित उपाय करता है उसकी सफलता धू है ऐसा मेरा मत है अर्जुन ने कहा हे क्रिश्ण उस असफल योगी की गती क्या है जो प्रारम में शद्धा पूर्वक आत्म साक्षातकार के विदी प्रहन करता है तिन्तु बाद में भौतिकता के कारण उससे विचलित हो जाता है और योग सिध्धी को प्राप्त नहीं कर पाता हे महाबाहु क्रिश्ण क्या ब्रह्म प्राप्ति के माल से भरष्ट ऐसा व्यक्ति आध्यात्म तथा भौतिक दोनों ही सफलताओं से चुत नहीं होता और छिन्न भिन्न बादर की भाती विनष्ट नहीं हो जाता जिसके फलसुरूप उसके लिए किसी लोग में कोई स्थान नहीं रहता हे क्रिश्ण यही मेरा संदे है और मैं आप से इसे पूर्ट्या दूर करने की प्राथना कर रहा हूँ आपके त्रिक्तन्य कोई ऐसा नहीं है जो इस संदे को नश्ट कर सके भगवान ने कहा हे प्रथा पुत्र कल्यान कारियों में निरत योगी का न तो इस लोक में और न पर लोक में ही विनाश होता है हे मित्र भलाई करने वाला कभी बुराई से पराजित नहीं होता हसफल योगी पवित्रात्माओं के लोकों में अनेक अनेक वर्षों तक भोग करने के बाद या तो सदाचारी पुरुषों के परिवार में या की धनवानों के कुल में जन्म लेता है अथ्वा वे ऐसे योगियों के कुल में जन्म लेता है जो अति बुद्धी मान है पुन्हे प्राप्त करता है और पूर्ण सफलता प्राप्त करने के उदेश्य से वह आगे उन्नती करने का प्रयास करता है। अपने पूरुजन्म की दैवी चेतना से वह ना चाहते हुए भी सुतह योग के नियमों की और आकरशित होता है। ऐसा जिग्यासु योगी शास्तर के निश्ठानों से परेस्थित होता है। Engineer. और जब योगी समस्त कर्मस से शुद्ध होकर सच मिश्ठा से आगे प्रगती करने का प्रयास करता है तो उन्त्तो गत्वा अनेका नेक जन्मों के अभ्यास के पश्चार सिद्धिला हाँ करके व तुम सभी प्रकार से योगी बनो और समस्त योगियों में से जो योगी अत्यंत शद्धा पूर्वक मेरे परायान हैं, अपने अंत्यकरण में मेरे विशय में सोचता है और मेरी दिव्य प्रया भक्ति करता है, वह योग में मुझसे परम अंतरंग रूप से युट रहता है और सबों में सरोच है यही मेरा मत है